हेलो फ्रेंट्स वेलकम यॉल फ्रेंट्स आज हम एक ऐसी स्टेजी डिसकस करेंगे जिसका रिस्क एंट रिवार्ड रिश्यो बहुत ज़्यदा हाय है इतना हाय है कि आप कुछ हजार रुपे लगा के इसमें कई लाग रुपे बना सकते हैं तो फ्रेंट्स बेसिकली बात तो सही है क्योंकि आप अगर देखें जो सही से फॉलो कर रहे हो और अपने लेवल से उनको वाच करके आप ऑप्शन बाय कर रहे हो और शॉट तम के लिए कर रहे हो क्योंकि इसमें थीटा जो है थीटा फेट है सबसे ज़्यादा वोस में लाउस देता है तो ऑप्श इस स्टेड़िजी के आपने जो मैं रूल बताऊंगा उनको फॉलो गरने है और उसके हिसाब से आपने बाय करना है जो कुछ केंडिशन में बताऊंगा वो जब कंडिशन में अपने तभी उसको करना है तो इसमें आप अगर देखें जो यह स्टेजी है बैंक निफ्टी पही हमने करना है और expiry day वाले दिन करना है केवल expiry day वाले दिन करना है और हमने इसमें 230 के बाद enter करना है क्योंकि 230 तक जो प्रियम होते हैं जतनी प्रियम होते हैं जो time value होती है उनकी almost zero हो जाती है और जो theta है वो बिल्कुल निल हो जाता है तो आपका जो जो भी आप option buying आएगी तो उसमें आपको ऐसा future ही काम करेगा वाप option और हमने out of the money strike की लेनी है क्योंकि हमने अपने जो risk reward हमारा जादा है वो जादा है इसलिए क्योंकि हम बहुत मतलब पैसों के premium देखे option को लेंगे और और उसमें अगर moment आती है volatility आती है index में volatility आती है तो उस time पर हमें ए चलना है कि bank nifty is a very volatile index और expiry वाले दिन बहुत volatile हो सकता है मतली expiry वाले दिन तो होता ही है volatile और जब expiry होती है तीन बजे के आसपास आपने देखाऊगा sudden moment होती है एक दो परसेंट की moment bank nifty कर देता है 200-300-400 point की moment कर देता है यह हर expiry में नहीं करता यह आपको जो moments मिलेंगी मही महिने में एक बार दो महिने में एक बार पर मिलती जरूर नहीं ऐसी moments आपने वो moments capture करनी है आप अगर वो moments capture कर लेते हो और थोड़ा सा रिस्क ले लेते हो तो उसमें आपको आपकी capital 10-20-30 नहीं 100 गोना से ज्याज़ा हो सकती है एक दिन में तो risk rate में बहुत ज़्यादा है इसलिए थोड़ा सा दिहान से हमने करना है इसको मैं आपको अभी Excel sheet पर करके बताता हूँ कि इसमें हम कैसे इसको कर सकते हैं हम इस suppose करते हैं bank nifty का लेवल भी 35,000 है और 35,000 अगर bank nifty का लेवल है तो हमने out of the money जो options है वो choose करना है तो डाई और तीन बजे के बीच में जो options की करते हैं कि आपको 50 पैसे में यह option मिल ला है आपको 35,200 का चीक है friends तो हमने जो invest किया है हम invest करते हैं हम 10,000 हमने invest किया है और हमारा जो bank nifty का साइज है 25 का है तो हम 10,000 रुपीज इंवेस्ट करके और हमारा option का premium अगर 35,200 का strike है इसका अगर हमारा 50 पैसे है तो हम कितने lot purchase कर सक यानि कि हमें 800 lot मिल जाएंगे bank nifty के 10,000 पर लगा के चीक है friends उसके बाद आप देखो अगर bank nifty में हम यह एजूम करते हैं कि bank nifty में कोई news आती है या कोई बहुत एकदम से ज्यादा volatility आती है और हम केवल यह एजूम करते हैं कि bank nifty 1% की move देगा हम देखें अगर 1% bank nifty move करे हमारा जो strike price था जो हमने purchase किया है that is 3500 तो हमारा जो जो इसकी option की intrinsic value होगी यानि कि जो यह अभी इंदमनी हो जाएगा यह हमारी 150 हो जाएगी कि हमारा 3500 का strike price था और bank nifty का लावल भी 3550 है तो हमारा जो 150 है 150 इसकी minimum value हो जाएगी उस ताम पे तो हमने आप देखो friends 10,000 पर और हम जैसा हमने expect किया यह आपका यह नहीं की महीने में होगा यह कभी भी हो सकता है क्योंकि bank nifty इतना volatile है अभी कल की कल का ही मैं market watch कर रहा था शान को टाई बजे के बाद bank nifty ने bank nifty कम से कम 1.5% का move दे दिया था तो bank nifty का क्योंकि इतना volatile index है क्योंकि इसमें कुछ ही आरद 500 lot हमारे पास है हमारा option जो है वो उसकी value 150 हो गई है तो 800 को हम 150 से multiply करें और हमारा एक lot size 25 हो का तो amount जो आ रही हो 30 lakh आ रही है तो आप देखो friends 10,000 रुपीस लगा के हमने invest कितने के 10,000 हमें अगर ऐसा हमारा दो महीने तीन महीने में एक बार भी होता है तो friends 30 lakhs की हाँपे capital ब कुछ है जब भी lose ball मिले उस पर आपने चक्का मारना है ऐसा भी हो सकता है friends कि जो 10,000 की capital है ये भी कुछ लोग को जादा लगे कि एक risk लेने के बैट लेने के काफी जाए तो कोई नहीं आप इसको 5000 कर सकते हैं अगर मैं इसको 5000 करूँगा तो जो हमारा profit का level वो आधा हो हैं 48 में से आपको अगर 2-3 expiry भी मिल गई ऐसी तो 8-10,000 रुप आपके बनते हैं और जाते कितने आपके 48,000 रुपिस आपके जाते हैं तो friends ये एक ऐसी चीजे हैं ये छोटी-छोटी चीजे हैं जो बहुत बला return दे सकती हैं बट आपको बहुत ही patiently इन चीजों का wait करना है और इन में आपने ऐसा ये एक तरह का speculation तो ही है बट ये एक बहुत small capital चाप करोगे तो वो speculation अब 1000 रुपे अगर देखो है 1000 रुपे market में कोई बहुत बड़ी capital नहीं है आपको 1000 रुपे लगा के अगर इतना बड़ा return मिलने की अगर आपको संभावना है और this is very much practical मैं आपक चार्ट पर दिखाता हूँ एक सेगें यह फेंट्स बैंक निफ्टी का चार्ट है आप अगर देखें आप तोड़े सेवंट सिक्स्टीं आप कल का चार्ट देखिए कल हमारा बैंक निफ्टी आफ्टर तू थर्टी यह तो थर्टी पर लेवल था इसका 348.74 तू थर्टी पर अधिके टाइम पर यह था 353.70 अहां पर देखिए पर आल्मोस्ट प्रॉंट की मुविन्ट है इसलिके साड़े तीन से पहले पहले 500 पॉंट की मुविन्ट है 500 पॉंट मतलब यह हो गया कि यह जो मुविन्ट है यह हमारी 1.5% के असपास है तो हम तो यह सुदते हैं कि एक परसेंटिक पर बैंक इंटिक मोमिट कर दी तो उस ताइम पर एक बिग प्रॉफित आप लोगे ठीक हो सकता है आपको प्रियम 50 पैसे वो लग रहा है अब प्रियम को कोई नहीं आप एक रुपे का लेजिए प्रियम दो रुपे का लेजिए फिर भी बहुत बला रिस्क् गिरेगा थैंकियो सो मच